चुनाओ के समय प्रधानमंत्री ने, होम मिनिस्टर ने और फाइन्स मिनिस्टर ने स्टॉक मार्केट पर टिपनी दी प्रधानमंत्री ने दो तीन बार, चार बार देश को कहा कि स्टॉक मार्केट तेजी से आगे बढ़ने जा लिए हो मिनिस्टर ने सीधा कहा कि 4 जून को स्टॉक मार्केट आसमान में जाएगी लोगों को खरीदना चाहिए और यही मैसेज फाइनांस मिनिस्टर ने दिया 1 जून मीडिया शूठे एक्जिट पोल रिलीस करती है BJP का ओफिशल जो इंटर्नल सर्वे था वो उनको 220 सीट दे रहा था तो यह information BJP के लीडर्स के पास था intelligence agencies ने 200 और 220 के बीच में सरकार को बताया था कि उनकी सीट आ रही है 3 जून को स्टॉक मार्केट सारे रेकॉर्ड तोड़ देता है और चार जून को खटाक से स्टॉक मार्केट अंडर्राउंड चला जाता है 31 में मैसिव स्टॉक अक्टिविटी मौर देन डबल वाट वाट वस देर उन 30 अत्व मौर देन डबल वाट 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 वेंटी नाइन ट्वेंटीएट यह अनॉमली देखिए यह कौन लोग है यह वो लोग है जो जानते हैं कि कोई ना कोई घपला हो रहा है हजानों करोड रुपए यहां पे इन्वेस्ट हुए हैं फोरन इन्वेस्टर्स ने इन्वेस्ट किये हैं और उसके बाद 30 लाख करोड रुपए का लॉस होता है किसका लॉस होता है रीटेल investors का loss होता है तो ये जो आप देख रहे हैं हिंदुस्तान की stock market की history का सबसे बड़ा scam है